भारती टीम के पाच खिलाडियों पर कोरोना प्रोटोकाल तोडने का आरोप लगा है उन पे इंडोर रेस्टोरेंट में खाना खाने का आरोप है कोरोना प्रोटोकाल के तहत वे सिर्फ आउट्डोर डाइनिंग कर सकते थे इस घटना से साथ जन्वरी को भारत ऑस्टेलिया क बीच सिड्डी में होने वाले तीसरे टेस्ट मैच पर संकट मन रहा है इन सभी पाच खिलाडियों को कोरोना प्रोटोकाल तोडने के आरोप में आस्टेलिया के मैल्बिन में आइसोलेट कर दिया गया है जिन खिलाडियों पर प्रोटोकाल तोडने का आरोप लगा है उनमे कप्तान रोहित शर्मा विकेट कीपर रिशब पंथ ओपनर शुम्मन गिल और प्रित्विश शा और फास्ट बॉलर नौदीप सैनी सामिल हैं। इन में से तीसरे टेस्ट में रोहित शर्मा रिशब पंथ और शुमन गिल का खेलना टै था। आरोप सही साबित हुए तो 6 में खिलाडियों के बिना टीम इंडिया बचे हुए दो टेस्ट खेलेगी क्योंकि विराट कोली ने ब्रेक लिया है समी और उमेश चोटिल होकर बाहर हो चुके हैं। पजुदा स्कॉट में से अगर एक भी खिलाडी चोटिल होता है तो टीम इंडिया के लिए काफी मुश्किले बढ़ जाएंगी क्योंकि बैक अप में कोई भी खिलाडी नहीं बचा है। झाल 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 झाल